Dakshin Rajasthan में चित्तौड़गढ़, कुंभलगढ़, मांडलगढ़, भैंसरोडगढ़ एवं ऊंटाला पाँच किले हैं। ये किले वीरता, शौर्य, साहस, त्याग एवं बलिदान के लिए प्रसिद्ध हैं। चित्तौड़गढ़ दुर्ग। चित्तौड़गढ़ दुर्ग वीरता, शौर्य, साहस, त्याग एवं तपस्या के लिए प्रसिद्ध हैं। इस दुर्ग के साथ हजारों क्षत्रिय योद्धाओं के शौर्य और पराक्रम के अनगिनत रोमांचक प्रसंग जुड़े हुए हैं। चित्तौड़गढ़ दुर्ग समुद्र तल से लगभग पाँच मीटर ऊँचा है। यह दुर्ग आठ किलोमीटर लंबाई एवं दो किलोमीटर चौड़ाई में फैला हुआ है। आठवीं शताब्दी में मौर्य राजा चित्रांगद ने इस किले को बनवाया था और इसका नाम अपने नाम पर चित्रकोट रखा था। उसी का अपभ्रंश चित्तौड़ नाम पड़ा। इस दुर्ग पर अलग अलग समय पर मौर्य, प्रतिहार, परमार, सोलंकी, खिलजी, सोनगरा चौहान और मुगलों का शासन रहा। चित्तौड़गढ़ दुर्ग में तीन इतिहास प्रसिद्ध साके हुए हैं। पहला साका सन 1303 में हुआ। अलाउद्दीन खिलजी ने दिल्ली से आकर चित्तौड़ किले को घेर कर आक्रमण किया। राणा रतन सिंह ने वीर गोरा बादल सैनिकों और सामंतों को साथ लेकर अलाउद्दीन खिलजी का डटकर मुकाबला किया, लेकिन विजय की कोई आशा नहीं रही तो रानी पद्मिनी सहित दुर्ग की अन्य वीरांगनाओं ने अपने आप को अग्नि को समर्पित कर जौहर का अनुष्ठान किया। चित्तौड़गढ़ दुर्ग दुर्ग का दूसरा साका सन 1534 में हुआ, जब बहादुर शाह ने चित्तौड़गढ़ दुर्ग पर आक्रमण किया। प्रतापगढ़ के रावत बाघ सिंह के नेतृत्व में मेवाड़ के वीर योद्धाओं ने बहादुर शाह की सेना से मुकाबला किया, लेकिन विजय की कोई आशा नहीं देखकर राजमाता हाड़ी कर्मवती सहित वीरांगनाओं ने जोहर की ज्वाला में अपने प्राणों की आहुति दे दी। चित्तौड़ का तीसरा साका सन पंद्रह में हुआ, जब मुगल बादशाह अकबर ने चित्तौड़ पर चढ़ाई की। उस समय चित्तौड़ पर राणा उदय सिंह का शासन था। अकबर ने यहाँ भीषण नरसंहार किया और चित्तौड़ किले पर अधिकार कर लिया। चित्तौड़ दुर्ग पर कुंभा महल, फतेह प्रकाश महल, विजय स्तंभ, कीर्ति स्तंभ, पद्मनी महल, गोरा बादल स्मारक, कल्लाजी स्मारक, रविदास स्मारक, कालिका माता मंदिर, बाण माता मंदिर, मीरा मंदिर, कुंड, बावड़ियाँ, शस्त्रागार, अन्न भंडार, गुप्त सुरंग आदि अनेक दर्शनीय स्थल हैं जिन्हें पर्यटक देखना पसंद करते हैं। कुंभलगढ़ दुर्ग। कुंभलगढ़ दुर्ग मेवाड़ और मारवाड़ की सीमा पर राजसमंद जिले की केलवाड़ा तहसील के सादड़ी कस्बे में है। इस दुर्ग का निर्माण महाराणा कुंभा ने सन चौदह से चौदह की अवधि में करवाया था। इसे बनाए जाने में पंद्रह वर्ष का समय लगा। सन 1540 में वीर शिरोमणि महाराणा प्रताप का जन्म इसी दुर्ग में हुआ था। इस दुर्ग का निर्माण सम्राट अशोक के द्वितीय पुत्र जैन राजा संप्रति के बनाए गए दुर्ग के अवशेषों पर किया गया है।
जैन राजा संप्रति तीसरी शताब्दी में हुए थे। यह दुर्ग समुद्र तल से लगभग एक हज़ार पिचासी मीटर ऊंचाई पर है। इसके चारों ओर 36 किलोमीटर लंबी एवं साढ़े चार मीटर चौड़ी सुदृढ़ दीवार बनी हुई है, जो कि चीन की दीवार के बाद विश्व की दूसरी सबसे बड़ी दीवार है। इस दीवार पर तीन चार घुड़सवार एक साथ चल सकते थे। यह दुर्ग सात विशाल द्वारों व सुदृढ़ प्राचीर से सुरक्षित है। कुंभलगढ़ दुर्ग का प्रथम द्वार आरेट पोल कहा जाता है। आरेट पोल के बाद एक किलोमीटर की दूरी पर हल्ला पोल है। हल्ला पोल के बाद हनुमान पोल है। इस द्वार के बाहर हनुमान जी की मूर्ति प्रतिष्ठित है। हनु, हनुमान पोल के आगे विजय पोल और राम पोल है। यहाँ से दुर्ग का भीतरी भाग शुरू हो जाता है। यहाँ से दुर्ग के चारों ओर बनी सुदृढ़ प्राचीर दिख, स्पष्ट दिखाई देती है। विजय पोल दरवाजे से प्रवेश करने पर दुर्ग भूमि का समतल स्तर आ जाता है। इस समतल स्तर पर आसपास लगभग 360 मंदिर बने हुए हैं। इनमें से 300 जैन मंदिर एवं 60 हिंदू मंदिर हैं। यहाँ बने मंदिर वास्तुकला के उत्कृष्ट उदाहरण हैं। बारिश के मौसम में इन मंदिरों की सुंदरता देखते ही बनती है। दुर्ग में विजय पोल के बाद रामपोल है। यहाँ से आगे बढ़ने पर भैरव पोल एवं गणेश पोल आते हैं। गणेश पोल के बाद दुर्ग का चौरस भाग आ जाता है। दुर्ग के निचले भाग में छोटे छोटे जलाशय बने हुए हैं। इसी भाग में मामादेव का कुंड बना हुआ है। कुंड के पास ही महाराणा कुंभा द्वारा निर्मित कुंभ स्वामी विष्णु मंदिर है। दुर्ग के दक्षिणी शीर्ष भाग में बादल महल बना हुआ है। बादल महल में मर्दाना महल एवं जनाना महल दो दो हिस्से हैं जो आपस में जुड़े हुए हैं। यहीं पर कुंवर पृथ्वीराज और राणा सांगा का बचपन बीता था। महाराणा उदय सिंह को पन्ना धाय ने इसी दुर्ग में छिपाकर पालन पोषण किया था। हल्दी घाटी के युद्ध के बाद महाराणा प्रताप भी काफ़ी समय तक इसी दुर्ग में रहे थे। दुर्ग में तोपखाना है जहाँ तोप रखी गई है। मांडलगढ़ दुर्ग। भीलवाड़ा ज़िले में स्थित मांडलगढ़ दुर्ग समुद्र तल से लगभग पाँच मीटर ऊँचा है। अजमेर के चौहान शासकों ने मांडलगढ़ दुर्ग का निर्माण करवाया। मंडलाकृति होने के कारण इसका नाम मांडलगढ़ पड़ा। मांडलगढ़ एक धार्मिक एवं ऐतिहासिक नगर रहा है। किले में प्राचीन और ऐतिहासिक सुंदर भव्य नक्काशीदार मंदिर बने हुए हैं, जिनमें चार भुजानाथ मंदिर, उंडेश्वर महादेव मंदिर एवं जलेश्वर महादेव मंदिर प्रमुख हैं। किले के नीचे जलाशय के पास प्राचीन जलेश्वर महादेव मंदिर बना हुआ है। यहाँ सैनिकों के आवास गृह एवं अन्न भंडार बने हुए हैं। यहाँ का रूप सिंह महल देखने लायक है। किले पर राठौड़ राम सिंह, किलेदार अग्रचंद मेहता का महल एवं तोपखाना भी पुरातत्व एवं ऐतिहासिक महत्व की दृष्टि से दर्शनीय हैं।
इसके अलावा किले पर जैन उपाश्रय, लाल गुरुजी का बाड़ा, रघुनाथ द्वारा कचहरी भवन व जैन स्थानक प्रमुख हैं। यह किला विभिन्न राजवंशों एवं मुगलों के अधीन रहा है। किले के मुख्य द्वार पर निर्मित सात दरवाज़ों को पार करने पर ही भीतर प्रवेश संभव है। इसके अतिरिक्त संकटकालीन समय में उपयोग के लिए पूर्व और पश्चिम में दो छोटे छोटे द्वार बने हुए हैं, जिन्हें बारी कहते हैं। किले पर हिंदू मुस्लिम भवन निर्माण शैलियों के मिश्रण का प्रभाव देखने को मिलता है। यहाँ बने चार भुजानाथ मंदिर, उंडेश्वर मंदिर एवं जलेश्वर मंदिर में मंडप के नीचे लगे स्तंभों पर आकर्षक कलाकृतियाँ अंकित हैं तथा शिलालेख खुदे हुए हैं। मांडलगढ़ किले के गौरवशाली ऐतिहासिक एवं पुरातात्विक महत्व को जानने एवं देखने के लिए बड़ी संख्या में पर्यटक मांडलगढ़ आते हैं। भैंसरोडगढ़ दुर्ग। भैंसरोडगढ़ दुर्ग रावतभाटा कस्बे में चंबल और बामणी नदियों के संगम स्थल पर बना हुआ है। यह दुर्ग तीन ओर विशाल जलराशि से घिरा हुआ है। यह एक अभेद्य विकट दुर्ग है जो जल दुर्ग की श्रेणी में आता है। नैसर्गिक सुरक्षा कवच युक्त इस दुर्ग का प्राकृतिक परिवेश बहुत कुछ गागरोन दुर्ग से मिलता जुलता है। वेल्लोर के किले की भांति पानी से घिरा होने के कारण इसे राजस्थान का वेल्लोर कहा जाता है। आज भी लगभग पाँच हजार की आबादी दुर्ग के परकोटा परिसर में रहती है। यहाँ महाराणा प्रताप के छोटे भाई शक्ति सिंह की छतरी बनी हुई है, जिसे पंचदेवला कहते हैं। दुर्ग परिसर में गणेश, माताजी, दो विष्णु मंदिर और चार शिव मंदिर बने हुए हैं। यह दुर्ग अब पूर्ववर्ती शासी परिवार द्वारा संचालित एक लग्जरी विरासत होटल में परिवर्तित हो गया है। भैंसरोडगढ़ दुर्ग का निर्माण सन 1741 में सलूम्बर के रावत केसरी सिंह के पुत्र रावत लाल सिंह द्वितीय द्वारा किया गया। इस दुर्ग पर अलग अलग समय में अलग अलग राजवंशों ने शासन किया। इस दुर्ग पर डोड शाखा के परमारों, राठौड़ों, शक्तावतों, चुंडावतों एवं हाड़ाओं ने शासन किया, लेकिन अधिकांशतः यह मेवाड़ के अधिकार में रहा। इस दुर्ग पर अलाउद्दीन खिलजी एवं मराठाओं ने भी शासन किया। भैंसरोडगढ़ दुर्ग अपनी विशिष्ट संरचना, स्थापत्य कला और शिल्प सौंदर्य के कारण प्रसिद्ध है। चंबल और बामणी नदियों के मध्य बसा यह दुर्ग देखने में मनोहारी एवं आकर्षक है। यहाँ पर अक्टूबर में मार्च माह में बड़ी संख्या में देशी विदेशी पर्यटक आते हैं। यहाँ पर France, Germany, America, Sweden, England और अफ्रीकी देशों के पर्यटक अधिक संख्या में आते हैं। राजस्थान के इस ऐतिहासिक किले की स्थापत्य कला और शिल्प सौंदर्य का नज़ारा अत्यधिक मनोहारी रहता है, इसलिए दुनिया भर के पर्यटकों के लिए यह लोकप्रिय पर्यटन स्थल है।